Welcome to RBC tech channel. आपके अपने आरबीसी टेक ट्वेंटी पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों बात करें ट्रिपल सी एग्जाम के बारे में, तो ट्रिपल सी का एग्जाम आप लोगों का अक्टूबर मंथ का होने वाला है। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए पहले क्वेश्चन इसमें देखते हैं दोस्तों, और तैयारी आप लोग ज़बरदस्त तरीके से कीजिए ताकि आपके नंबर्स भी अच्छे हैं। और इसमें कुछ चुने हुए ऐसे क्वेश्चन शामिल किए गए हैं जो कि आपके एग्जाम में आने ही आने हैं। तो क्वेश्चन को ध्यानपूर्वक देखिए और पूरा देखिएगा। अच्छा, तो चलिए आज टाइम वेस्ट ना करते हुए स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन। देख लीजिए, सबसे तेज प्रिंटर कौन सा है, फास्टेस्ट प्रिंटर इज, इसमें से कौन सा हो जाएगा। ऑप्शन दिया गया आपके पास में, ऑप्शन देख लीजिए, jet printer, thermal printer, laser printer या नन ऑफ these. तो यहाँ हो जाएगा आपका ऑप्शन सी इज राइट हो जाएगा। लेजर प्रिंटर जो है वो उसकी स्पीड सबसे ज़्यादा होती है प्रिंट करने के लिए, तो ऑप्शन सी इज राइट हो जाएगा। आप देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू, निम्नलिखित में से कौन सा क्लाउड कंप्यूटिंग से संबंधित अवधारणा है? Which of the following is essential concept related to cloud computing? Reliability, productivity या एब्स्ट्रैक्शन या ऑल ऑफ these. तो इसमें से सही जवाब क्या हो जाएगा? क्लाउड कंप्यूटिंग के लिए आपके लिए जो है एब्स्ट्रैक्शन जरूरी है, तो यहाँ हो जाएगा आपका ऑप्शन सी इज राइट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए देखते हैं अब जा next question. Who can open P M J D account? P M J D in the sense हो गया आपका प्रधानमंत्री जन धन योजना, कौन ओपन कर सकता है? तो यहाँ देख लीजिए आपका any one over the age of ten years, only head of the house, only women of the house या नन ऑफ these. तो यहाँ हो जाएगा आपका ऑप्शन ए इज राइट हो जाएगा। प्रधानमंत्री जनधन योजना कोई भी ओपन कर सकता है, तो ऑप्शन ए इज राइट हो जाएगा यहाँ पे। आप देखते हैं अगला क्वेश्चन, पैसा जमा करने के लिए पैन नंबर जरूरी है, ये पूछा गया है यहाँ पे। PAN number is required for deposit money. ये कितना पैसा जमा करने के लिए आपको जो है पैन नंबर की ज़रूरत पड़ती है। अगर आप जा रहे हैं बैंक में पैसे निकालने के लिए, जमा करने के लिए, तो पैन नंबर आपसे कम मांगा जाता है। तो यहाँ हो जाएगा आपका ऑप्शन ए इज़ राइट. अगर हमें पचास हज़ार से ज़्यादा का लेन देन करना है तो हमें पैन नंबर की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ हो जाएगा आपका option A is right, more than fifty thousand दिया गया है। चलिए देखते हैं अब अगला question. Basic input output system BIOS कहाँ स्थित है? बायोस का फुल फॉर्म भी पूछा जाता है, तो बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम हो जाएगा। ये कहाँ पे है ये देख लीजिए, रैम में, रोम में, सीपीयू में या नन ऑफ these. इसमें तो सही जवाब क्या हो जाएगा? तो बायोस जो होता है वो आपका रोम में होता है, तो रीड ओनली मेमोरी हो जाएगा। इसका फुल फॉर्म भी पूछा जाता है, तो ऑप्शन बी इज राइट हो जाएगा यहाँ पे। ठीक है दोस्तों, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बायोस के बारे में। चलिए देखते हैं अब अगला क्वेश्चन, क्या लिब्रे ऑफिस में कंट्रोल एफ वही काम करता है जो एम एस ऑफिस में होता है? Does control F do the same thing in Libre Office as in M S Office? तो ये सही है या गलत है? ट्रू फॉल्स के क्वेश्चन आए आते ही हैं आपके क्वेश्चन एग्जाम में। तो ये देख लीजिए, यहाँ पे हो जाएगा आपका ऑप्शन ए इज राइट हो जाएगा, ट्रू है बिल्कुल, ये कथन सत्य है। लिब्रे ऑफिस में कंट्रोल एफ भी वही काम करेगा जो एम एस ऑफिस में करता है, तो ऑप्शन ए इज राइट हो जाएगा।
अभी देखते हैं लिब्रे ऑफिस सॉफ्टवेयर में ओएस किस ओएस में चलाया जा सकता है। In which OS LibreOffice software can be run. Mac पे चलाया जा सकता है, लाइनक्स पे चलाया जा सकता है, या विंडोज़ पे चलाया जा सकता है, या लाइनक्स, मैक्स, विंडोज़ तीनों ऑपरेटिंग सिस्टम पे चलाया जा सकता है। सही जवाब क्या होगा फटाफट आप बता सकते हैं। इसका सही जवाब क्या होगा ये पता ही होगा बेसिकली बहुत से लोगों को। तो यहाँ हो जाएगा आपका ऑप्शन डी is right हो जाएगा। तीनों पर जो है इसको चलाया जा सकता है, लिब्रे ऑफिस को किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम पे चलाया जा सकता है, लाइनक्स, मैक्स और विंडोज़ तीनों में से किसी पे भी चलाया जा सकता है। ऑप्शन डी is right हो जाएगा। अभी देखते हैं इंटरनेट ऑफ थिंग्स का आविष्कार किसने किया था। Who invented the term internet of things. IoT का फुल फॉर्म पूछा जाता है तो आईओटी का मतलब हो गया internet of things. Bill Gates, Kevin Ashton या स्टीव जॉब्स या नन ऑफ these. यहाँ पे नाइन हो गया, नन ऑफ these होता है। तो ये हो गया आपका ऑप्शन बी is right हो जाएगा। केविन एस्टन जो है ये इन्होंने इंटरनेट ऑफ थिंग्स को डेवलप किया था। ये जो थॉट है इसको जो है डेवलप किया था Kevin Ashton. Option B is right हो जाएगा। अभी देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, स्ट्रॉन्ग पासवर्ड कैसे बनाएं। How to make strong password. ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत बार पूछा जा चुका है। तो आप किस तरह से स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बना सकते हैं। ईजी टू रिमेंबर नेम, ऐसा बनाइए नाम जिससे याद हो जाए, या अपर या लोअर केस में वर्ड में बना सकते हैं, या अपने नाम से बना सकते हैं। या ऑप्शन डी दिया गया है at least eight character with combination of letter and with combination of number and letters. तो यहाँ पे हो जाएगा आपका ऑप्शन डी is right हो जाएगा। क्या सही जवाब होगा? ऑप्शन डी is right हो जाएगा। एटलीस्ट उसमें एट करेक्टर होना चाहिए, कॉम्बिनेशन होना चाहिए दोनों का, नंबर और लेटर्स दोनों का होना चाहिए। तो ऑप्शन डी is right हो जाएगा। चलिए देखते हैं अब अगला क्वेश्चन, I P V four और I P V six के बिट्स में क्या अंतर है। What is the difference between I P V four and I P V six. यहाँ देख लीजिए ऑप्शन दिया गया आपके पास में, I P V six कितने बिट्स का होता है यहाँ पे बताना है आपको, और I P V four में, I P V six में और I P V four के बीच में डिफरेंस बताना है। तो यहाँ हो जाएगा आपका ऑप्शन डी is right हो जाएगा, बत्तीस और एक सौ अट्ठाईस का होता है। तो यहाँ हो जाएगा आपका ऑप्शन डी is right. अभी देखते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन, इंटरनेट से जुड़े प्रत्येक कंप्यूटर में क्या आवश्यक है। What is required in every computer connected to the internet. Web browser होना चाहिए, उसमें पासवर्ड होना चाहिए, या आईपी एड्रेस होना चाहिए, या एंटीवायरस होना चाहिए। तो इंटरनेट से जुड़े प्रत्येक कंप्यूटर में जो है आपको आईपी एड्रेस ज़रूरत होती है। तो यहाँ पे हो जाएगा आपका option C is right, IP address. अभी देखते हैं अगला क्वेश्चन, आईपी एड्रेस किस लेयर पर काम करता है। Which layer does the IP address work on. Transport layer, network layer, data link layer या फिजिकल लेयर। तो यहाँ हो जाएगा आपका ऑप्शन बी is right हो जाएगा। नेटवर्क लेयर पे जो है आईपी एड्रेस काम करता है, तो ऑप्शन बी is right हो जाएगा, नेटवर्क लेयर।
चलिए देखते हैं अब अगला क्वेश्चन। लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस में यदि आप मास्टर स्लाइड में एक ग्राफिक जोड़ते हैं तो यह आपकी प्रस्तुति में प्रत्येक स्लाइड पर दिखाई देगा। In LibreOffice Impress if you add a graphic to a master slide it will appear on every slide in your presentation. ये देख लीजिए ट्रू फॉल्स के क्वेश्चन है, ट्रू फॉल्स में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो बिल्कुल ये सही हो जाएगा आपका। अगर आप मास्टर स्लाइड में कुछ भी ऐड करते हैं तो आपके सारे पेज पे जो है दिखाई देगा, तो ऑप्शन ये हो जाएगा true, option A is right हो जाएगा। अभी देखते हैं लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस में जूम का न्यूनतम आकार क्या है। What is the minimum size of zoom in LibreOffice Impress? Five percent, ten percent, fifteen percent या फिफ्टी परसेंट। तो यहाँ हो जाएगा आपका ऑप्शन ए is right हो जाएगा, ऑप्शन ए इज. चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 15, एम एस एक्सेल में निम्नलिखित में से कौन सा एक फाइनेंशियल फंक्शन नहीं है। यहाँ पे देख लीजिए, in M S Excel which of the following is not a financial function, F V, sum, N P V या पी एम टी। तो यहाँ हो जाएगा आपका ऑप्शन बी is right हो जाएगा। जो सम फंक्शन है वो मैथमेटिकल है ना कि फाइनेंशियल, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका ऑप्शन बी is right हो जाएगा। चलिए देखते हैं क्वेश्चन अगला, एम एस वर्ड में स्टेटस बार में क्या दिखाया जा सकता है? What can be shown at status bar in M S Word? Name of the document, insert button, spell check. तो नेम ऑफ द डॉक्यूमेंट आप शो नहीं कर सकते हैं। Number of spelling error, page number या डॉक्यूमेंट नेम, तो यहाँ पे भी डॉक्यूमेंट नेम आ गया, इसका ये भी नहीं होगा। Number of page in documents या वर्ड काउंट या नन ऑफ these. तो यहाँ हो जाएगा आपका ऑप्शन सी is right हो जाएगा। नंबर ऑफ पेज आप शो कर सकते हैं और वर्ड काउंट भी शो कर सकते हैं जो है स्टेटस बार में। तो यहाँ पे आ जाएगा ऑप्शन सी is right हो जाएगा। अभी देखते हैं question number 17, online banking storage system का कौन सा हिस्सा बड़ी मात्रा में डेटा सुरक्षित करता है? Which part of the online banking storage system secure a large amount of data? CPU, mass storage, secondary storage या मेमोरी। तो यहाँ हो जाएगा आपका ऑप्शन बी is right हो जाएगा। सही जवाब क्या होगा? मास स्टोरेज। जो है ऑनलाइन बैंकिंग की बात की जा रही है तो यहाँ पे मास स्टोरेज हो जाएगा, सबसे ज़्यादा डेटा को स्टोर करने वाला। ऑप्शन बी is right हो जाएगा। अब देखते हैं क्वेश्चन अगला, निम्नलिखित में से कौन से कंप्यूटर के गुण हैं? Which of the following are qualities of a computer? Speed, with work without error, confidentiality या ऑल ऑफ these. तो कंप्यूटर के ये सारे गुण आते हैं, तो यहाँ हो जाएगा आपका ऑप्शन डी is right हो जाएगा। ये सभी जो है कंप्यूटर्स के फीचर या क्वालिटी कहिए, तो ऑप्शन डी is right हो जाएगा।
चलिए देखते हैं अगला question. What is the shortcut key to save as LibreOffice Writer? LibreOffice Writer में सेव करने की शॉर्टकट कुंजी क्या है? सेव एज करने की शॉर्टकट कुंजी क्या है? Control shift S, control S या एफ बारह या नन ऑफ दीज। तो ऑप्शन ए इज राइट हो जाएगा यहाँ पे, control shift S, option A is right हो जाएगा। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। फोर्ट्रान प्रोग्रामिंग भाषा का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? Fortran programming language was invented by John Fortran या जॉन बैकस, टिम बर्नर्स-ली या नन ऑफ दीज। तो यहाँ हो जाएगा आपका ऑप्शन बी इज राइट होगा। जॉन बैकस ने जो है फोर्ट्रान लैंग्वेज को इन्वेंट किया था या डेवलप किया था, तो ऑप्शन बी इज राइट हो जाएगा। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। मेमोरी एक ऐसा उपकरण है जो डेटा को स्वीकार कर सकता है, उन्हें स्टोर कर सकता है और यहाँ तक कि इसे बाद में पेश भी करे। मेमोरी भी एक है, यहाँ पे डैश दिया गया है, तो क्या फील होगा यहाँ पे? Memory is a device that can accept data, store them and even present it later. Memory is also a semiconductor device, translator, transmitter या नन ऑफ दीज। तो यहाँ हो जाएगा आपका ऑप्शन ए इज राइट हो जाएगा। Memory is also a semiconductor device, option A is right. हमें देखते हैं अगला क्वेश्चन। वॉइस रिकॉग्निशन टेक्निक के तहत डेटा कैसे लिखें? How to write data under voice recognition technique. Voice recognition technique की बात की जा रही है, तो यहाँ पे आपको बताना है कि टाइप करके कर सकते हैं या राइटिंग कर सकते हैं या स्पीकिंग कर सकते हैं या प्रिंटिंग कर सकते हैं। तो वॉइस रिकॉग्निशन की बात हो रही है तो यानी कि आपको बोलना पड़ेगा, यहाँ ऑप्शन सी इज राइट हो जाएगा, speaking. Option C is right, voice recognition, option C is right. अब देखते हैं नंबर तेईस क्वेश्चन। व्हाट्सएप में सदस्यों की संख्या कितनी है? What is the maximum number of member in WhatsApp group? यहाँ पे देखना है कि ये तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत बार पूछा गया है। तो दो सौ छप्पन, दो सौ पचास, दो सौ साठ या दो सौ अस्सी। तो हो जाएगा आपका option A is right, two fifty six member हो सकते हैं एक व्हाट्सएप ग्रुप में। तो option C, option A is right हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है, ऑप्शन ए इज राइट। अभी देखते हैं क्वेश्चन, आप लोगों से ऑनलाइन कैसे जुड़ सकते हैं? How you can connect with people online. यहाँ पे देख लीजिए, सोशल मीडिया के माध्यम से या ईमेल के माध्यम से, गो टू पब्लिक प्लेस या नन ऑफ दीज। तो अगर आपको लोगों से जुड़ना है वो भी ऑनलाइन, तो सोशल मीडिया के माध्यम से आप कनेक्ट कर सकते हैं या जुड़ सकते हैं। तो ऑप्शन ए इज राइट हो जाएगा यहाँ पे। अभी देखते हैं अगला क्वेश्चन, व्यवसाय संगठन द्वारा किस डोमेन का उपयोग किया जाता है? Which domain is used by business organisation. जो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन होते हैं वो किस तरह का डोमेन का प्रयोग करते हैं? Dot E D U, dot com, dot O R G या डॉट या नन ऑफ दीज. तो यहाँ पे हो जाएगा आपका ऑप्शन बी इज राइट हो जाएगा, डॉट कॉम का प्रयोग किया जाता है ऑर्गेनाइजेशन, बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन के लिए जो है, तो ऑप्शन बी इज राइट हो जाएगा, डॉट कॉम। तो इसी तरह से दोस्तों चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए, देखते रहिए यूट्यूब चैनल को, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको हर नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो टेक केयर, बाय बाय, नमस्कार फ्रेंड्स।